है गाईस असलाम वालेकूं उमीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे एच्छे से होंगे और बहुत ही बढ़ी आउंगे आप सब को सही सलामत रखें दोस्तों अगर आप मुझे नहीं जानते हो मेरा नाम है मौसन आप देख रहे हो मिस्टर गुरेजी विलॉग्स चनल अभी तक आपने मेरे फिछले वाली विलॉग्स नहीं देखे तो वह भी देखे अगर आपको पसंद आते हैं वीडियो को लाइक करें चनल को सबस्क्राइब करें दोस्तों आज मैंने नई लोकेशन से यह व्लॉग शुरू किया आप दे तो गई सभी दोनु टीमें जो है ना वो ग्राउंड पर आज चुकी है अज को आज किसी तरह को हवादी में बहुत कर आज यहां पर यह उसमें तोड़ा आज लेड होगे हैं जाकरांए भी जाकरांए जलो अलब अबेस आपको सभी को अगरा ख्याबरे आपके इं हां हम पार धी के हमारे हैं तो हम डीडिसी दावर में पहले टास जीता है तो हम डीडिसी दावर के कप्तान महमेद इकबाल से पुछना चाहेंगे कि आपकी क्या रंजिती रही आज और कितना टार्गेट देना चाहोगे आज तो यहां से इकबाल भाई हमाई बता रहे थे कि पचास से सट रहनों का अधब देना चाहेंगे जो एक बड़ा टार्गेट रहेगा वही वाबबोरा के कप्तान जो इसाग भाई है उनसे पूछना चाहेंगी कि क्या आपकी क्या रंगती होगी आज क्योंकि दोलूंटी में जो है बहुत मजबूत नजराती हुई है देखे अजास बाई टास्तों हमार चुके लेकिन हम दावार को कम से कम 35 करेंगी कि हमारे पास बालिंग नहीं अच्छी है हम उनको 30 से उपर करने नहीं देंगी यहाँ पर खेला जाएगा आज फाइनल मेच दावर और वापोरा के बीच में लेखिंगे फिर कौन जीतेगा तो कुछ इस तरह का ग्राउंड है यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मैड भी बिच्छाई गई है और बाकिया इस तरह देखे तमाशाई भी बहुत सारे पहाँ पहुति है तो शर अप क्या किहना आये के इस मेज के बारे में अवां छे नेigorम आपको सुन्व मेज देखे कर यहाँ पहली बिच्छाई विक्छी शर आपको आपका कहा से हो पर ह। कर दो में तो फिले यहं बहुत मचा कर रहा है कि невाट से हुआ प्लेश कर वहांластप्रम अर यह पर ज में पर मचेलन में आपर बहुंजिन बुच्छा नचर्मारी यह कृडश कर पहरं नियो है। एंडियन आर्मी रुन कर रहे हैं पहले आप देखें यहां पर कितने सारे तमाशाई भी आ चुके आपको अच्छी तरह से दिखा दूगा यहां से बेखें आगी तक भी वापोरा की जो टीम है वह माईदान पर उत्रज चुकी है अभी इनको फेल्डिंग करने है कि करतान है तो क्या के नचाते हो सर आप इस विंटर टोलोमेंट के बारे में बिल्कुल यह एक खुशाइं कदम है कि टू-3 जियार एंडियन आर्मी दुआरा यहां पर जो टॉर्णामेंट का इनकात किया गया है यहां के नौजवानों के लिए एक अच्छा मुका फराम करें कि वह सुनो किरकट में अच्छा काम करें ड्रागिस फ्री रहे और गलत कामों में ना पड़े तो एक अच्छा इनिशेटू एंडियन आर्मी दुआरा लिया गया है गुरेश के नौजवानों के लिए हम बहुत खुश है हमारी अवाम खुश है कि इस तरह के टॉर्णामेंट औ अच्छा टॉलामेंट रहा नाकाउट बेस पे रहा आगे आने वाले समय में भी यह गुजारिश है हमारे लोकल एडिमिस्टेशन से भी गुजारिश है कि ऐसे टॉलामेंट का इनिकात किया जाए और इंडियन आर्मी भी तो हर साल करती रहती है जिससे हमारी युवा जो ह इस नहीं भी नहीं खेलने जाते हैं उसको बढ़ावा मिलता हैं नो क्रिकट खेले में कितने मलब टफ होता है विंटर रहता हैं जो किसमें कहीं कुछ कहां नहीं जा सकता कि किसको रूक सकते हैं कभी आप एक और में चाल 10 से 15 नभी दे सकते हो एपके टीम भी पूरी टीम डाते ने के लिए डावर और वापवरा के बीच में खेला जाएगा ये मुकाबला वैसा बुझादी तो आप तो जानते हैं कि मैं दावर करेने वाला हुँ सबूर्ट करेंगे खेलने वाने वाले इन खिलाड़े होगा तो उसको sapa बिफाणे को Pu Om सब्सक्राइब करेंगे जो अच्छा खेलेगा हम उसका सब्सक्राइब करेंगे जो अच्छा खेलेगा वोगाता एक रंगे तासर इसको जापोचा थी क्योंकि आज अगर पिछी आंगी जाता है और आज एक बड़ा लक्षी बन सकता है क्योंकि अच्छा पीछे बना गया के लिए हमारे फूटरी जियार के जवानूंने बहुत मैनत करके इस पिच को इस तयार क्या के बड़ा लक तो बड़ा लगाना होगा अगर तरह की विए नहीं थे उमीद नहीं थे वह इस तरह था भ्राप के इन राजी करें विसाओं मैंनूमा को बाई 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 गांगे यार एक इन में आपने कि यार विए प्रुटरी दिश्ना नहीं पर अजिए आज बले बाजी के लिए का कि अनुकूल पिछ बनाई गई है थी प्रीजियार के जवानूने उनको हम बदाई देना चाहते हैं कि उन्होंने काफी अच्छा पिछ काले बनाया कल रात के साड़े शे बजे तक इस पिछ को क्यार किया गया आज शानवाद सारनागरी मर्तबा उनका सामना करींगे वह उ इस बार इक अच्छी वापची दूआरा लचाया तरह को कि इस ट्रीम को सपोर्ट करने वाले हो जीते हैं आज दो अब लगता है कि यह में नहीं खेलना चाहिए क्योंकि दावर जीता हुआ है यहां पर गिरी पहली विकट दावर की अफ्यू आवर्स लेटर एली इनिंग यहां पर एंड हो चुकी है दावर ने बनाए 42 रंस अभी वापॉर का बनाने 43 रंस बनाने देखेंगे वापॉरा की टीम बना सकेगी या नहीं बना सकेगी गाइस अभी दूसरी इनिंग से टाट हो चुकी है आप देख सेखेंगे यहां रहा है केवला बल्ले से लगने पर दिया इस बाले से इंगो को रंदे इंगो उप्सान में करना था हाप चानस को हंड़ड परसंद में करना होगा अगतानुंता फिर मैं से बाहर हो सकते हैं चीमांदान नहीं देना होगा वहीं बलेबास को देख देख के खेलना होगा क्योंकि चंत एक बड़ा हई प्रशर मैच है इस मैच में अगर इन्हें इस ट्राफी को अपने पक्ष में करना है तो रुकना होगा दोन्नों बलेबास सम्तार रखते हैं इस वहड़ा होगा दो अगंगेपा स्वाथ गदेख आर्च के अझार यहीं होगा वागा यहीं होगा हुए chs दिर्मने, टा निकी हो तरहो वेजिस कि व्या खिंवाक औरतना फिंद इन कि टुआ होता है ढरेस कि वीज सुन keen खिंदाला कोरा सไ pasti डिस आğ खिंदाला गुझ शर्शवर्ण गुझ आप 6 दूसां गुझ आप स्थ व्ले गुझ आप से सबस्क्राइब रहाँ है कि अधम करते लिए गुझ अमसर सर्थ, जेसियो सर्थ, सिविल अडिस्टेशन के सभी अधिकारी साइबान, एक सरपन्च, पन्च, नम्मरदार और अलग-अलग गाउं से आये हुए दर्शको का इस फाइनल मेंच के प्राइज डिस्टुईशन सेरमनी में में नायक सुदर सुरेश्थापा, हार दिश अभिधनदन करता हूं एहां गुरेश प्रेमियम लीग टूनामेंट विसे सत गुरेशी युवा को खेल पर्ती को भावना, जागरित करना, साथ ही गुरेशी सोनो क्रिकेट को बड़ावा देने के लिए गुरेश प्रेमियम लीग टूनामेंट का आये जना किया गया, जि की दिनान सा फिरवारी 2024 से सुरू होकर आज दिनान 13 फिरवारी 2024 को समापता होने जा रहा है ग्यारों इस्तान पर अथूरा विलियूट दौसों इस्तान पर की इलावे दावर नौ इस्तान पर दावर लेश्टान में पहुंचाएं टीम वांट पोरा और टीम दावर उसके बाद जहां पर फैंडल सर्मनी होगी आज के मैंन आप दे मैच मामाद इक्बाल लोग जा रहा है तो इस पूरे टोर्नामेंट के अंदर जिसने सबसे अच्छा परफॉर्म किया आप सब जानती होंगे कि कौन होंगे इस पूरे टोर्नामेंट के मैंन आप दे टोर्नामेंट के शानवाद शानवाद की जाए गुरेज किरकट में सबसे जाद अच्छे आल-रौंडर गैनवाजी की बात हो चैंपले बाजी की बात हो उन्हें चाप रखी ए गुरेज किरकट में जोर्दार जाने बज़े शानवाद बड़ता ॐभार, जिहाबर, डूरी भरीजिए कभी एचिस्कोरिंग रोले मेड़िक निरason जोड़ दो थी तो यहां पर मैं थोड़ा सा रोकना चाहोगा जो आज की विजटाए टीम है उनके कप्तान है मामद इसाथ मःपलू पर टेकर के यहां पर मिडल हसे जोड़ा चाहिए बजाए बजेबाई मामत इकबार लोग, एजाज आमद मपनू, शानवाद लोग, वारे आज के लूखे अप्टिति, जेप्टी कमांडर, वन जिद आने इंचेंट गेंग, और दार तालियों के पीछ में आ रहें, इसाख मपनू आज की विजदाटि, और ट्राफी वो हसिल करेंगे, क्योंकि श और लोग, एक दर फाम मैंची देखने को मिलाता, बड़ी आसानी के साथ इस टोर्नामेंट को जी पिल 2,012 को अपने पक्षिने किया,